अभिसार शर्मा। भारतीय जनता पार्टी सरकार के निशाने पर तीन, किसान, केजरीवाल और बंगाल। आज न्यूज़ चक्र में हम तीन मुद्दों की चर्चा करने जा रहे हैं। मुद्दा नंबर एक, किसान अपना दम दिखा रहा है, चाहे बंगाल हो चाहे मध्य प्रदेश, और गोदी मीडिया जो है वो सरकार की सुपारी लेकर किसानों को फिर से टारगेट कर रही है। मुद्दा नंबर दो, केजरीवाल पर निशाना साध रही है बीजेपी सरकार, मगर हम सवाल यह पूछने वाले हैं कि कहीं दिल्ली की जनता को इसका खमियाजा तो नहीं भुगतना पड़ेगा। मुद्दा नंबर तीन जो हम आपके सामने लेकर आए हैं वो ये कि पश्चिम बंगाल के अंदर भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ रही हैं, मगर मीडिया का ध्यान उस तरफ नहीं है। शुरुआत हम करना चाहेंगे इस तस्वीर के साथ। आप जानते हैं दो दिन से देश के अंदर कम से कम 10 लाख बैंक कर्मचारी हड़ताल कर रहे हैं। उनकी मांग आप जानते हैं क्या है? उनकी मांग है निजीकरण के खिलाफ। वो ये कह रहा है कि अगर तमाम बैंक्स प्राइवेटाइज कर दिए जाएँगे तो उसके बच्चे को रोटी खिलाना उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। आज मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या इस खबर को आपने कहीं पर भी देखा? पिछले दो दिनों से हम यानी कि न्यूज़ क्लिक में अपने कर्तव्य को समझते हुए उन बैंक के कर्मचारियों, उनकी मुश्किलात, उनकी जो चिंताएँ हैं वो आपके सामने लेकर आ रहे हैं, मगर मीडिया ने क्या इन बैंक कर्मचारियों की हड़ताल पर तवज्जो दी? मैं दावे के साथ कह सकता हूँ दोस्तों, कुछ दिनों बाद मीडिया किसानों की तरह इन बैंक कर्मचारियों को भी देशद्रोही करार दे देगी। मैं चाहता हूँ कि न्यूज़ क्लिक से बातचीत में क्या कहा इन बैंक कर्मचारियों ने, इनकी आवाज सुनिए, क्योंकि आपको सुनना होगा और इसी से जुड़ा है किसानों का मुद्दा। सुनिए।
देश भर में जो सपोर्ट मिला है बैंक यूनियन को, वो इसलिए मिला है और वो इस बात का परिचायक है कि आम जनता समझ चुकी है कि ये सरकार बेचने पे आमादा है, सारे नेशनल एसेट्स को बेचना चाहती है। और बैंकों में जो, जैसा मैंने कहा कि 143 लाख करोड़ पब्लिक का डिपॉजिट है, उस डिपॉजिट के ऊपर कॉरपोरेट का नज़र है कि किस तरह से इस डिपॉजिट को लेकर के हड़प करके अपने बिजनेस को बढ़ाया जाए। और इसीलिए सरकार भी निजीकरण चाह रही है ताकि अपने कॉरपोरेट मित्रों को वो 145 लाख करोड़ जो हार्ड ओन्ड मनी है गरीबों का, आम जनता का, मिडिल क्लास का, उसको किस तरह से लुटाया जाए।
हम आपको बताना चाहेंगे कि United Forum of Bank Unions ने देश भर में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ दो दिन की हड़ताल की घोषणा की है। नौ बैंक यूनियंस की एक अम्ब्रेला बॉडी है यूएफबीयू, और माना जा रहा है कि देश भर में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के लगभग 10 लाख कर्मचारी और अधिकारी इस हड़ताल में शामिल हैं।
दस लाख का आंकड़ा छोटा आंकड़ा नहीं होता है। और सबसे बड़ी बात, यह एक खबर है। यह खबर हमारे मुख्य धारा के न्यूज़ चैनल से गायब क्यों है? और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ दोस्तों, अगर यह खबर लाई भी गई, लाई भी गई तो इसमें भी उन बैंक कर्मचारियों को देशद्रोही करार दिया जाएगा। तो एक तरफ़ तो हमारे बैंक कर्मचारियों की हड़ताल है और न्यूज़ क्लिक उसकी पल पल की जानकारी आप तक पहुँचा रहा है। दूसरी तरफ़ किसान जो है वो सरकार की नीतियों का जवाब दे रहा है। हम आपको बतलाना चाहेंगे कि इस वक्त पश्चिम बंगाल में कई जगहों पर एक आंदोलन चल रहा है, नो वोट टू बीजेपी। इसमें किसान भी शामिल है। वो पश्चिम बंगाल का रुख कर रहा है। उसके बड़े बड़े जो नेता हैं, राकेश टिकैत, नरेश टिकैत, तमाम लोग, योगेंद्र यादव, तमाम लोग पश्चिम बंगाल पहुँच रहे हैं और वहाँ पर वो अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो का एक छोटा सा अंश देखिए जिसमें कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को वोट ना दिया जाए।
बीजेपी के একটিও ভোট নয়।
बीजेपी के একটিও ভোট নয়।
বিজেপিকে একটিও ভোট নয়।
बीजेपी के একটিও
और किसान यहाँ रुका नहीं है। मध्य प्रदेश के अंदर, जी हाँ, मध्य प्रदेश के अंदर जहाँ शिवराज सिंह चौहान की सरकार है, वहाँ पर किसान ने मोर्चा संभाला हुआ है। राकेश टिकैत वहाँ पहुँचे और इन तस्वीरों से साफ़ हो रहा है दोस्तों की ज़बरदस्त हुजूम है इस वक्त वहाँ उनके स्वागत के लिए। किसान अपने मुद्दे उठा रहा है और यह सरकार के लिए ज़बरदस्त चिंता का सबब है। क्या कहा राकेश टिकैत ने जब उनसे पूछा गया कि आपका यह आंदोलन राजनीतिक तो नहीं है? सुनिए उन्होंने क्या कहा।
हुआ है। तो आज मध्य प्रदेश में जब आप रीवा पहुँचे, आज जबलपुर आए, क्या माहौल आपको नजर आ रहा है?
हाँ। माहौल तो ये तो क्रांति करनी पड़ेगी आगे किसानों को। देखो, प्रधानमंत्री ने कहा कि अपनी फ़सल मंडी के बाहर बेच लो। तो मंडी के बाहर और तो मंडी लगी नहीं, हमें मंडी के बाहर डीएम का ऑफ़िस लगा, एसडीएम का ऑफ़िस लगा, अगर पुलिस प्रशासन रोकेगा तो थाना लगा, तो वहाँ पे कम से कम एमएसपी बिक जाएगी, ये प्रधानमंत्री ने कहा।
मध्य प्रदेश में अब तक कोई बहुत बड़ा किसान आंदोलन नजर नहीं आया।
आ जगह
किसान आंदोलन हुआ भी, उसमें कांग्रेस का लीड ज्यादा रही।
अच्छा
क्या ये राजनीतिक मंच ना बन जाए?
और इसमें राजनीति का तो कोई मतलब है ही नहीं है, तो नॉन पॉलिटिकल है। राजनीति वाला तो राजनीति तो रही नहीं यहाँ देश में, कहाँ राजनीति रहेगी? यहाँ तो कंपनी राजनीति कर रही। <clears throat> भाई यहाँ ना सरकार है किसी पार्टी की, सरकार भी नहीं है किसी पार्टी की।
बीजेपी का ये कहना है कि जहाँ जहाँ आगामी दिनों में चुनाव है, चाहे बंगाल में हो राज्य के या मध्य प्रदेश में हो निकाय के, वहाँ वहाँ आपका दौरा ज्यादा देखा।
नहीं, यहाँ क्या चुनाव है? ना ना, तो हम तो सब जगह जाएँगे। हमारे पास इसको देश में कोई पासपोर्ट व्यवस्था तो है नहीं कि वीजा लेना पड़ेगा। और भारतीय जनता पार्टी हमारी किसान संगठन के एडवाइजर बॉडी की ना मेंबर है।
उसको तो मेंबर भी नहीं है, हमारी बॉडी की मेंबर तो वो है नहीं।
और मीडिया का क्या कवरेज है वो आपको इस तस्वीर से पता चल जाएगा। यह तस्वीर जो कह रही है मोदी विरोध के लिए किसानों का मुखौटा। एक तो मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का विरोध भी हो रहा है तो इसमें दिक्कत क्या है आपको? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश थोड़ी ना है। अरे जब आपातकाल चल रहा था, जब इंदिरा गांधी का वर्चस्व था पूरे देश में, तब कांग्रेस के एक चाटुकार ने कहा था कि India is Indira, Indira is India. यहाँ तो पूरा मीडिया लगा हुआ यह कहने में कि मोदी इक्वल टू इंडिया। आपको यह बात अटपटी नहीं लगती है? और अब भी इस सरकार के सांसद किसान को गाली दे रहे हैं, उसके बारे में आप शब्द कह रहे हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उस पर खामोश हैं। साक्षी महाराज ने हमारे किसानों की तुलना किन लोगों से की, आप खुद सुनिए।
वो किसान है ही नहीं, या तो खालिस्तानी है, या आतंकी है, या दलाल है, या राजनीतिक पार्टी का कुछ लोग हैं। अब राकेश टिकैत को अगर हम लें तो 2014 में राकेश टिकैत हमारे प्रत्याशी के सामने अजीत सिंह की पार्टी से चुनाव लड़े थे लोकसभा का, 9000 ही वोट नहीं मिले थे। तो जिस आदमी को 9000 वोट न मिले हों, अब अपनी धरती तलाशने के लिए किसान का आंदोलन लेके खड़ा हो जाए। ऐसे ही आपके राजस्थान में कांग्रेस सरकार है, कुछ यहाँ से पुश कर दिया गया, वो पंजाब में कांग्रेस सरकार है, वहाँ से पुश कर दिया गया। तो ये राजनीतिक स्टैंड है। किसान तो खेत में काम कर रहा है, क्या यूपी में किसान नहीं है? हरियाणा में किसान नहीं है? मध्य प्रदेश में किसान नहीं है? सारे छत्तीसगढ़, सब सारे देश में किसान है, कहीं किसान आंदोलित नहीं है। पर दिल्ली के बॉर्डरों पर, जो बॉर्डर राजस्थान से सटता है, जो पंजाब से सटता है, वहाँ पर केवल एक तमाशा हो रहा है।
मगर मुझे खुशी है कि सरकार से जुड़ी कुछ आवाजें हैं जो प्रधानमंत्री को एक अच्छी नसीहत दे रहे हैं। राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने क्या कहा, आप सुनिए। सत्यपाल मलिक का कहना है कि उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से करीबी एक पत्रकार को सलाह दी है कि किसानों से वार्ता करें, किसानों का अपमान ना हो। मगर सवाल ये कि क्या प्रधानमंत्री सत्यपाल मलिक की आवाज सुनेंगे, उनकी बात सुनेंगे? क्या कह रहे हैं सत्यपाल मलिक, आप खुद सुनिए।
अब भी कल मैं एक बहुत बड़े जर्नलिस्ट से मिलके आया हूँ जो प्रधानमंत्री के बहुत अच्छे दोस्त हैं, और मैंने उन्हें कहा कि भाई मैं तो कोशिश कर ली, अब तुम उनको समझाओ, ये गलत रास्ता है। किसानों को दबा के यहाँ से भेजना, अपमानित करके दिल्ली से भेजना, पहले तो ये जाएँगे नहीं, ये जाने को नहीं आए दिल्ली में। दूसरे चले गए तो ये 300 बरस भूलेंगे नहीं। लिहाजा इनको कुछ दे के, एक चीज है, ज्यादा करना भी नहीं है, सिर्फ एमएसपी का कानूनी तौर पे उसको मान्यता दे दो, सारा मामला मेरी जिम्मेवारी है, मैं निपटवा दूंगा। अगर एमएसपी को कानूनी मान्यता दे देंगे तो इन कानूनों में तो जो जो संशोधन चाहते हैं किसान दे देंगे, सरकार तैयार है, मामला खत्म हो जाएगा।
आप लगातार किसान की बेइज्जती करने का प्रयास कर रहे हैं, उसे बदनाम करने का प्रयास कर रहे हैं। जो लोग उसकी आवाज में आवाज बुलंद करते हैं उनके दफ्तरों में आप ईडी के रेड्स मार देते हैं। उन युवाओं को 22-22 साल की दिशा रवि को आप गिरफ्तार कर लेते हैं और उनका गुनाह सिर्फ इतना कि वो एक टूल किट का प्रचार प्रसार कर रहे होते हैं जिसमें सिर्फ किसान आंदोलन का जिक्र होता है। दुनिया भर में चाहे ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स हो, चाहे अमेरिकी संसद हो, चाहे संयुक्त राष्ट्र हो, सिंगर रिहाना हो, ग्रेटा थनबर्ग हो, आज की तारीख में सभी भारतीय किसान की आवाज में आवाज बुलंद कर रहे हैं। मगर हमारी सरकार के माने तो ये तमाम लोग जो हैं वो खालिस्तानी समर्थक हैं। मुझे लगता है बहुत जरूरी है कि आप अपनी आंखें खोलिए और हकीकत से मुंह मत मोड़िए। और मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं दोस्तों, आपको याद है जब अन्ना आंदोलन हुआ था? दोस्तों उस वक्त मैं आज तक न्यूज चैनल में काम कर रहा था और मुझे याद है जब मैं आज तक न्यूज चैनल में था तो उस वक्त के जो विदेश मंत्री थे सलमान खुर्शीद, हमने उनके खिलाफ एक बहुत बड़ी स्टोरी की थी। उनके जो एनजीओज हैं उनके खिलाफ एक बहुत बड़ी स्टोरी की थी। उस वक्त अरविंद केजरीवाल, योगेंद्र यादव, कुमार विश्वास, ये लोग जो हैं ना किसी पॉलिटिकल पार्टी से जुड़े हुए थे, ना राजनेता थे, ये लोग सिर्फ भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन करने वाले लोग थे। मैं नहीं भूला हूं, उस वक्त अरविंद केजरीवाल जो हैं उन तमाम जगहों पर जा रहे थे और कांग्रेस के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे। हम्म? तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि जब अन्ना आंदोलन से जुड़े लोग उस वक्त कांग्रेस के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे और वो गुनाह नहीं है, तो आज की तारीख में अगर किसान पश्चिम बंगाल जा रहा है, मध्य प्रदेश जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ प्रदर्शन कर रहा है तो उसमें क्या गुनाह हो गया भाई? भारतीय जनता पार्टी क्या सीधे स्वर्ग से उतर कर आई है? हम्म?